युद्ध विरुद्ध क्रुद्ध दऊ बंदर, राम प्रताप सुमीरु उर अंतर। रावण भवन चढ़े दो धाई, करही कौशलाधीश दुहाई। कभी लीला करी तीन डेरावही, रामचंद्र कर सुजसु सुनावही। पुनि कर गही कंचन के खंबा, कहीं नहीं करिए उत्पात आरंभा। खल मनुजाद दुजामिश भोगी, पावही गति जो जाचत जोगी। उमा राम मुदित करुणाकर, बयर भाव सुमिरत मोही निशिचर। नमस्कार व्यूअर्स, और आप सब लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मेरा रामचरितमानस का पाठ अवश्य देखते होंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमने कल तक क्या जाना था, आप लोगों ने कहाँ तक सुना था। तो रावण की साइड से और श्री राम की साइड से लड़ाई शुरू हो चुकी है। रावण की साइड में उनके योद्धा हैं और श्री राम के भी योद्धा हैं, बट वो बालू, भालू और रीछ हैं। तो वानर और रीछों ने रावण की सेना को मारना शुरू कर दिया था। तब सब लोग गालियाँ दे दे के गालियाँ देने लगे थे उसके नगरवासी कि राज्य करते हुए इसने मृत्यु को बुला दिया। रावण ने अपनी जब अपनी सेना का विचलित होना कानों से सुना, तब भागते हुए योद्धाओं को लौटाकर वह क्रोधित होकर बोला, मैं जिसे रण से पीठ देकर भागा हुआ अपने कानों से सुनूँगा, उसे स्वयं भयानक दुधारी तलवार से मार दूँगा। मेरा सब कुछ खाया, भांति भांति के भोग किए और जब रणभूमि और अब रण रणभूमि के प्राण प्यारे हो गए। रावण के उग्र वचन सुनकर सभी डर गए और लज्जित होकर क्रोध करके युद्ध के लिए लौट गए। रण में सम्मुख युद्ध करते हुए मरने में ही वीर की शोभा है, यह सोचकर तब उन्होंने अपने प्राणों का लोभ छोड़ दिया। बहुत से अस्त्र शस्त्र धारण किए सब वीर ललकार ललकार कर भिड़ने लगे। उन्होंने परिघों और त्रिशूलों से मार मार कर सब रीछ वानरों को व्याकुल कर दिया। शिवजी कहते हैं कि वानर भयातुर होकर भागने लगे। यद्यपि हे उमा, आगे चलकर वे ही जीतेंगे। कोई कहता है अंगद हनुमान कहाँ हैं, बलवान बलवान नल नील और द्विज कहाँ हैं। हनुमान जी ने जब अपने दल को विकल मतलब भयभीत होना हुआ, होता हुआ सुना, उस समय के वे बलवान पश्चिम द्वार पर थे। वहाँ उनसे मेघनाथ युद्ध कर रहा था, वह द्वार टूटता न था, बड़ी भारी कठिनाई हो रही थी। तब पवन पुत्र हनुमान जी के मन में बड़ा भारी क्रोध हुआ। वे काल के समान योद्धा बड़े ज़ोर से गरजे और कूद कर लंका के किले पर आ गए और पहाड़ लेकर मेघनाथ की ओर दौड़े। तो कल तक हमने यहाँ तक जाना था, अभी हम जान लेते हैं रामचरितमानस को पढ़ने का उद्देश्य। ये एक शुभ कार्य है और उसके लिए मैं कर रही हूँ। शुभ कार्य मतलब एक मंदिर के लिए है और वही मैं कर रही हूँ और चाहती हूँ कि इसमें आप लोगों का मुझे सहयोग मिले। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आप लोग साथ साथ और अपने परिवार और मित्रगणों को भी सब्सक्राइब और शेयर करने के लिए अवश्य कहें, ताकि मैंने जो ये प्रण लिया है इसे मैं पूर्ण कर पाऊँ। यही है मेरा उद्देश्य। इसके बाद मैं सोच रही हूँ कुछ शिव पुराण वगैरह कुछ शुरू करने का, करने के लिए, तो आप वो देखेंगे, सुनेंगे उसको। तो अभी उस मंदिर की मैं वीडियो डालती हूँ, आप लोग मुझे बताएँ कि आपको मेरा पाठ कैसा लगता है, मंदिर कैसा लगा, अच्छा लगता है तो बताएँ, कमियाँ हैं तो वो भी बताएँ, मैं मुझे बुरा नहीं लगेगा कमियों को सुन कर के, बिल्कुल बताएँ। हाँ, तो वो मंदिर की वीडियो आपने देखी, आपको वो कैसी लगी कमेंट करें। तो शुरू करते हैं आज का पाठ। स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अपने इस कार्यक्रम रामचरितमानस के लंकाकाण्ड पाठ में। तो शुरू करते हैं। भंजो रथ सारथी निपाता, ताई हृदय महु मारे सी लाता। दूसरे सूत विकल ते जाना, स्यंदन घाली तुरत गह आना। रथ तोड़ डाला, सारथी को मार गिराया और मेघनाथ की छाती में लात मारी। दूसरा सारथी मेघनाथ को व्याकुल जानकर उसे रथ में डालकर तुरंत घर ले गया। अंगद सुना पवन सुत गढ़ पर गयऊ अकेल, रन बांकुरा बाली सुत तरकी चढ़ेऊ कभी खेल। इधर अंगद ने सुना कि पवन पुत्र हनुमान किले पर अकेले ही गए हैं, तो रन में बांके बाली पुत्र वानर के खेल की तरह उछलकर किले पर चढ़ गए। युद्ध विरुद्ध क्रुद्ध दो बंदर, राम प्रताप सुमीरो उर अंतर। रावण भवन चढ़े दो भाई, करई कौशलाधीश दो, दुहाई।
युद्ध में शत्रुओं के विरुद्ध दोनों वानर क्रुद्ध हो गए। हृदय में श्री राम जी का प्रताप का स्मरण कर दोनों दौड़कर रावण के महल पर जा चढ़े और कौशलाधीश श्री राम जी की दुहाई बोलने लगे। कलश सहित गही भवन डहावा, देखि निशाचर पति भय पावा। नारी वृंद कर पीटई छाती, अब दुई कपि आए उत्पाती। उन्होंने कलश सहित महल को पकड़कर ढा दिया। यह देखकर राक्षस राज रावण डर गया। सब स्त्रियां हाथों से छाती पीटने लगी और कहने लगी, अब की बार दो उत्पाती बंदर एक साथ आ गए। तो बोले हनु, पवन पुत्र हनुमान जी की जय और बालीपुत्र अंगद की भी जय, सियापति रामचंद्र जी की जय। हमें रामचंद्र जी की जय हमेशा बोलते रहना चाहिए, क्योंकि वो ही सब कुछ करने वाले हैं। इसलिए नहीं कि मैं बीजेपी की सपोर्टर हूँ, सपोर्टर नहीं हूँ मैं बीजेपी की बिल्कुल भी। बहुत बहुत कमियाँ हैं बीजेपी में, तभी इसीलिए बीजेपी कभी नहीं आती थी। कोई बीजेपी को वोट बहुत मोस्टली लोग बीजेपी को वोट करते ही नहीं थे। अभी ये पता नहीं क्या ऐसा हो गया कि बस यानी कांग्रेस की भी कुछ गलतियाँ थी तभी इसीलिए बीजेपी आ गई है, अदरवाइज ना आती कभी भी। कभी लीला करी तीन ही डेरा वही रामचंद्र कर सुजस सुना वही। पुनि कर गई कंचन के खम्बा, कहीं करिए उत्पात आरंभा। वानर लीला करके घुड़की देकर दोनों उनको डराते हैं और श्री रामचंद्र जी का सुंदर यश सुनाते हैं। फिर सोने के खंभों को हाथों से पकड़कर उन्होंने परस्पर कहा, अब उत्पात आरंभ किया जाए। गरजी परे रिबु कटक मझारी, लागे मर्दे भुज बल भारी। काहू ही लात चपेटन के हो, भजौ न रामहि सो फल लेहु। वे गरज कर शत्रु की सेना के बीच में कूद पड़े और अपने भारी भुजबल से उसका मर्दन करने लगे। किसी की लात से और किसी की थप्पड़ से खबर लेते हैं और कहते हैं कि तुम श्री रामचंद्र जी को नहीं भजते, उसका ये फल भोगो। एक एक सो मर्दही तोरी चला वही मुंड, रावण आगे परही ते जनु दधी कुंड। एक दूसरे को मसल कर मसल डालते हैं और सिरों को फोड़ कर फेंकते हैं। वे सिर जाकर रावण के सामने गिरते हैं और ऐसे फूटते हैं मानो दही के कुंडे फूट रहे हों। महा महामुखिया के जे पावही ते बद गई प्रभु पास चलावही। कई विभीषण तिन के नामा दे राम तिन हहु निज धामा। जिन बड़े बड़े मुखियों, प्रधान सेनापतियों को पकड़ पाते हैं, उनके पैर पकड़कर उन्हें प्रभु के पास फेंक देते हैं। विभीषण जी उनके नाम बतलाते हैं और श्री राम जी उन्हें भी अपना धाम परम पद दे देते हैं। खल मनुजाद दुई जाम से भोगी, पावही गति जो जाचत जोगी। उमा राम मृदित करुणा कर भयर भाव समिरत मोहि निश्चर। ब्राह्मणों का मांस खाने वाले वे नरभक्षी दुष्ट राक्षस भी वे परम गति पाते हैं, जिसकी योगी भी याचना किया करते हैं, परंतु सहज में नहीं पाते। शिव जी कहते हैं, हे उमा, श्री राम जी बड़े ही कोमल हृदय और करुणा की खान है। वे सोचते हैं कि राक्षस मुझे बैरभाव से ही सही स्मरण तो करते ही हैं। देही परम गति सो जिय जाने, अस कृपाल को कहूँ भवानी। अस प्रभु सुनि ना भजई ब्रह्म त्यागी, नर मतिमंत ते परम अभि अभागी। ऐसा हृदय में जानकर वे उन्हें परम गति देते हैं। हे भवानी, कहो तो ऐसे कृपालु और कौन है? प्रभु का ऐसा स्वभाव सुनकर भी जो मनुष्य भ्रम त्याग कर उनका भजन नहीं करते हैं, वे अत्यंत मंदबुद्धि और परम भाग्यहीन हैं। अंगद अरु हनुमंत प्रवेशा कीने दुर्ग अस कही अब देसा। लंका दो कवि सोहहि कैसे मंथहि सिंध दुई बंदर जैसे। श्री राम जी ने कहा कि अंगद और हनुमान किले में घुस गए हैं, दोनों वानर लंका में विध्वंस करते कैसे शोभा देते हैं, जैसे दो मंदरांचल समुद्र को मथ रहे हों। भुजबल रिपुदल दलमयी देखी दिवस कर अंत, कूदे जुगल विगत श्रम आए जहाँ भगवंत। भुजा के बल बल से सेना को कुचलकर और मसलकर फिर दिन का अंत होता है। दिन का अंत होता देखकर हनुमान और अंगद दोनों कूद पड़े और श्रम रहित होकर वहाँ आप गए जहाँ भगवान श्री राम जी थे। प्रभु पद कमल शीस तिन नाये, देखि सुबट रघुपति मन भाए। राम कृपा करि जुगल निहारे, भय विगत श्रम परम सुखारे। उन्होंने प्रभु के चरण कमलों में सिर नवाए। उत्तम योद्धाओं को देखकर श्री रघुनाथ जी मन में बहुत प्रसन्न हुए। श्री राम जी ने कृपा करके दोनों को देखा, जिससे वे श्रम रहित और परम सुखी हो गए। तो बोलो श्री रामचंद्र जी की जय।
गए जाने अंगद हनुमाना, फिर भालू मरकट भर नाना। जातु धान प्रदोष बल पाई, धाय करी दस शीस दुहाई। अंगद और हनुमान को गए जानकर सभी भालू और वानर फिर लौट पड़े। राक्षसों के प्रदोष काल का बल पाकर राक्षस की दुहाई देते हुए वानरों पर धावा किया। निश्चर अन देखी कपि फिरे, जहाँ तहाँ कटका कटकटाई भट फिरे। दो दल प्रबल प्रचारी पचारी, लरत सुबट नहीं मानहि हारी। राक्षसों की सेना आती देखकर वानर लौट पड़े और वे योद्धा जहाँ तहाँ कटकटा कर भिड़ गए। दोनों ही दल बड़े बलवान हैं, योद्धा ललकार ललकार कर लड़ते हैं, कोई हार नहीं मानता। महावीर निश्चर सब कारे, नाना बरन कलि मुख मारे। सबल जुगल दल संबल जोधा, कौतुक करत लरत करि क्रोधा। सभी राक्षस महान वीर और अत्यंत काले हैं और वानर विशालकाय तथा अनेकों रंगों के हैं। दोनों ही दल बलवान हैं और समान बलवान योद्धा हैं। वे क्रोध करके लड़ते हैं और खेल करते हैं, मतलब अपनी वीरता दिखाते हैं। प्राविट शरद पयोद घनेरे, लरत मनहु मारुत के प्रेरे। आनिब अकंपन अरु अतिकाया, विचलत सेन की इन माया। राक्षस और वानर युद्ध करते हुए ऐसे जान पड़ते हैं मानो क्रमशः वर्षा और शरद ऋतु के बहुत से बादल पवन से प्रेरित होकर लड़ रहे हों। अकंपन और अतिकाय इन सेनापतियों ने अपनी सेना को विचलित होते देखकर माया की। भयउ निमिष में अति अधिकारा, वृष्टि होई रुधिरोपाल छारा। पल भर में अत्यंत अंधकार हो गया, खून पत्थर और राक्षस राख की वर्षा होने लगी। देखी निबिड़ तम दसहु दिशि कपिदल भयउ खभार। एक ही एक न देखई जहाँ तहाँ करई पुकार। दसों दिशा में अत्यंत घना अंधकार देखकर वानरों की सेना में खलबली पड़ गई। एक को एक दिखाई नहीं देता था और सब जहाँ तहाँ पुकार कर रहे हैं। सकल मर्मु रघुनायक जाना, लिए बोली अंगद हनुमाना। समाचार सब कई समुझाए, सुनत कोपी कवि कुंजर धाये। श्री रघुनाथ जी सब रहस्य जान गए। उन्होंने अंगद और हनुमान को बुला लिया और सब समाचार कहकर समझाया। सुनते ही वे दोनों कविश्रेष्ठ क्रोधित होकर दौड़े।
पुनि कृपाल हंस चाप चढ़ावा, पापक सायक सबिद चलावा। भयउ प्रकाश कतहु तम नाही, ज्ञान उदय जिमि संशय जाही। फिर कृपालु श्री राम जी ने हंसकर धनुष चढ़ाया और तुरंत ही अग्निबाण चढ़ाया, जिससे प्रकाश हो गया, कहीं अंधेरा नहीं रह गया। जैसे ज्ञान के उदय होने पर सब प्रकार के संदेह दूर हो जाते हैं। भालू बाली मुख पाई प्रकाशा, धाई हर्ष विगत श्रम त्रासा। हनुमान अंगद रन गाजे, आंख सुनत रजनी चर भाजे। भालू और वानर प्रकाश पाकर श्रम और भय से रहित तथा प्रसन्न होकर दौड़े। हनुमान और अंगद रण में गरज उठे। उनकी हाँक सुनते ही रावण भाग खड़े हुए। तो अब आज का पाठ मैं यहीं पर पूर्ण करती हूँ। कल फिर मिलेंगे। तब तक आप मेरा चैनल अवश्य सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, मेरा सहयोग करें, पाठ को लाइक करें। और कल फिर मिलते हैं एक नए पाठ में, एक नई उमंग, एक नई तरंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।